राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को अपने वीडियो के द्वारा बताने जा रही हूँ कि सन 2024 में कितने ग्रहण लगेंगे, चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण कितने लगेंगे और पहला चंद्र ग्रहण कब लगेगा, इसकी संपूर्ण जानकारी अपने वीडियो के द्वारा आप लोगों को देने जा रही हूँ। कृपया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह जानकारी पहुंचे। श्री संवत 2081 शक 1946 वर्ष का प्रथम ग्रहण का विवरण। श्री संवत 2081 में विश्व में चार ग्रहण लग रहे हैं, जिनमें दो चंद्र ग्रहण हैं और दो सूर्य ग्रहण होगा। अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूं कि यह चंद्र ग्रहण कब पड़ेगा, पहला चंद्र ग्रहण कब पड़ेगा। भाद्रपद शुक्ल पक्ष बुधवार 18 सितंबर 2024 को लगने वाला खंड चंद्र ग्रहण है। यह ग्रहण अंटार्कटिका, पश्चिमी हिंद महासागर, मध्य पूर्व अफ्रीका, यूरोप, अटलांटिक महासागर, अमेरिका, पश्चिमी अलास्का के अधिकांश भाग को छोड़ करके पूर्वी पोलिनेशिया में दिखाई देगा। चंद्रास्त के समय ग्रहण का प्रारंभ क्रोजेट द्वीप, मेडागास्कर, सोमालिया, सऊदी अरब के अधिकांश भाग, इराक, ईरान तथा रूस के कुछ भाग में दिखाई देगा। चंद्रोदय के समय ग्रहण का अंत दक्षिण तथा उत्तरी प्रशांत महासागर तथा कनाडा में दिखाई देगा। भारतीय मानक समय अनुसार ग्रहण का आरंभ दिन में सात बजकर के बयालीस मिनट पर तथा मोक्ष दिन में आठ बजकर के सैतालीस मिनट पर होगा। धर्मशास्त्रों के अनुसार चंद्र ग्रहण में ग्रहण से पूर्व 9 घंटे और सूर्य ग्रहण में 12 घंटे पहले ग्रहण का सूतक होता है। इसमें बालक, वृद्ध और रोगी को छोड़ करके अन्य लोगों के लिए भोजन निषिद्ध होता है। सूर्य ग्रह तु नाशयात पूर्व यामश्चतुष्टयम चंद्रग्रहे तु यामास्त्रीन बाल वृद्ध आतुर विनाः। श्रद्धालु धार्मिक जनता को धर्मशास्त्रीय वचन के अनुसार भोजन निवृत्ति के साथ साथ धार्मिक कृत्य, श्राद्ध, दान आदि भी करना चाहिए। ग्रहण काल में जपा गया मंत्र सिद्धप्रद होता है, यह अनुभूत है।
यह प्रमाणित है। अनिष्ट ग्रहण एवं फल निवारणार्थ दान। स्वर्ण निर्मित सर्प कांसे के बर्तन में तिल, वस्त्र एवं दक्षिणा के साथ श्रोत्रिय ब्राह्मण को दान करना चाहिए अथवा अपनी शक्ति के अनुसार सोने या चांदी का ग्रह बिंब बना करके ग्रहण जनित दुष्ट फल निवारण हेतु दान करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार से है। तमोमया महाभीम सोम सूर्य विमर्दन हेमनाग प्रदानेन मम शांति प्रदो भव। विधुन तुद नमस्तुभ्यम सिंह का आनंद चयुताम दानेनानेन नागस्य रक्ष माम वेदना अध्यात। विशेषतः ग्रहण जनित दुष्ट फल निवारण के लिए गौ, भूमि, स्वर्ण का दान दैवज्ञ के लिए करना चाहिए। जिस राशि के लिए अरिष्ट हो उन्हें ग्रहण नहीं देखना चाहिए। सूर्य ग्रहण में गंगा, पुण्य प्रयाग, पुष्कर अथवा कुरुक्षेत्र में स्नान करना महापुण्यदायी होता है। ग्रहण के समय भोजन में विशेष रविवार के दिन सूर्य संक्रांति एवं चंद्र सूर्य ग्रहण में रविवार के दिन पारणा एवं उपवास पुत्रवान गृहस्थ को नहीं करना चाहिए। चलिए अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में यह ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा और इसका प्रभाव किन-किन क्षेत्रों में पड़ेगा। श्री संवत 2081 में विश्व में चार ग्रहण जो लग रहे हैं उनमें से प्रथम है चंद्र ग्रहण। यह चंद्र ग्रहण भारतवर्ष में दिखाई नहीं देगा, भारतवर्ष में दृश्य नहीं होगा, इसलिए इसका कोई भी प्रभाव अथवा दुष्प्रभाव भारतवर्ष के किसी भी कोने पर नहीं पड़ेगा। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य ही लिख दें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बगल में बेल आइकन है उसे जरूर दबा दें। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।